हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही चैनल Be vocab banker में। गाइस, आज जो मैं paragraph आपके लिए लेकर आई हूँ वो है स्वामी विवेकानन्द जी के ऊपर, जो कि बहुत ही महान व्यक्ति थे अपने समय के। आज भी लोग उनको याद करते हैं। तो उन्हीं के जीवन पे आधारित ये मैं paragraph आपके लिए लेकर आई हूँ। इसमें बहुत सारे ऐसे word meaning हैं जो कि आपके लिए बहुत हेल्पफुल होंगे। इसका word meaning जो है, एक एक वर्ड की हिंदी मैं यहाँ पर आपके लिए लिखती जाऊंगी ताकि आपको पढ़ने में भी इजी हो और समझने में भी आसान हो जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्वामी विवेकानंद, नरेंद्र नाथ दत्त, ठीक है, ये क्या था उनका नाम, नरेंद्र नाथ दत्त, ये उनका नाम था, ठीक है। ऑल्सो मीन्स होता है भी, नोन मीन्स जाने जाते हैं, ठीक है। देखिए ये क्या है, पैसिव है। अगर यहाँ पे सेकंड फॉर्म लगी होती है न्यू, तो हम कहते कि पास्ट का टेंस है, सिंपल पास्ट का, ठीक है। यहाँ पर थर्ड फॉर्म लगाई गई है, ठीक है। नरेंद्र नाथ दत्ता इज, यहाँ इज भी होना चाहिए था, लेकिन एक वो कहते हैं ना कि लाइक उन्होंने एक, एक वो दे दिया है इज ऑल्सो नोन एज, कि जाने जाते हैं, ठीक है, या फिर जाने गए हैं। कैसे? एज स्वामी विवेकानंद। स्वामी विवेकानंद को नरेंद्र नाथ दत्ता के नाम से भी जाने जाते हैं, ठीक है, स्वामी विवेकानंद, ठीक है। इसका जो फुल है, फुल फुल जो लाइन का मीनिंग है कि नरेंद्र नाथ दत्ता जो थे also known as स्वामी विवेकानंद, उनके नाम से भी जाने जाते थे नरेंद्र दत्ता के नाम से। वॉज मीन्स थे, one of the most learned and respected personalities not only in India but around the world. Was one of the most, ठीक है, वन ऑफ द मीन्स सबसे ज्यादा, मोस्ट मीन्स सबसे ज्यादा, सब में, one of the, one of the means सब में, सब में सबसे ज्यादा लर्न सीखे हुए, और रिस्पेक्टेड क्या होता है, मतलब सम्मानित। सम्मानित क्या थे वो, शख्सियत या फिर व्यक्तित्व था उनका, शख्सियत थे। नॉट ओनली, ना सिर्फ, इन मीन्स में, भारत में, बल्कि अराउंड द वर्ल्ड, दुनिया के चारों ओर, अराउंड मीन्स चारों ओर, किसके, दुनिया के। अब इसको हम समझेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ तक की लाइन है, यहाँ से लेकर यहाँ तक की लाइन, अब इसको हम अच्छे से समझेंगे, ठीक है। Narendra Datta also known as Swami Vivekananda, कि नरेंद्र दत्ता को स्वामी विवेकानंद के नाम से भी जाना जाता है। Was one of the most learn, जो कि थे, थे सबसे ज़्यादा सीखे हुए और रिस्पेक्टेड मीन्स सम्मानित शख्सियत थे, न सिर्फ भारत में बल्कि दुनिया के चारों ओर। समझ आया? <clears throat> ही वॉज बॉर्न, ठीक है, वह थे, बॉर्न मीन्स पैदा हुए, ठीक है, पैदा हुए थे to an upper middle class, upper means उच्च मध्यम श्रेणी, ठीक है, ट्रेडिशन होता है पारंपरिक, हिंदू फैमिली मीन्स परिवार, और देयरफॉर मीन्स इसलिए, हैड ग्रेट, हैड मीन्स उनके पास थी कोई चीज होना, पास थी एक मतलब महान नॉलेज होता है ज्ञान ऑफ वेदास, वेद और हिंदुइज्म मतलब हिंदुत्व की। आगे इसको समझते हैं अभी सेकेंड लाइन को। ही वॉज बॉर्न, वो पैदा हुए थे to an upper middle class, एक उच्च मध्यम श्रेणी में, ठीक है, पारंपरिक उच्च मध्यम श्रेणी में पैदा हुए थे, हिंदू फैमिली में, हिंदू परिवार में, और इसलिए had great, had great means उनके पास एक महान क्या था, ज्ञान था, ठीक है, कोई भी चीज होना उसको क्या बोलते हैं, हैड। अगर पास्ट में है तो हैड है, अगर प्रेजेंट में है तो हम हैज हैव लगाते हैं, ठीक है। पास थी हैड ग्रेट नॉलेज ऑफ, किस चीज की नॉलेज थी उनके पास, वेदों की और हिंदुत्व की, बहुत अच्छी नॉलेज थी उनको, ज्ञान था उनका, ठीक है। When it came to education and learning, जब व्हेन इट केम टू, ठीक है, जब एजुकेशन की बात आई, मतलब एजुकेशन होता है पढ़ाई, ठीक है, पढ़ाई की बात आई, केम मीन्स कम मीन्स आना, केम मीन्स आई या फिर आए, है ना। इट केम टू एजुकेशन, जब पढ़ाई की बात आई और सीखने की, सीखने की बात आई, स्वामी विवेकानंद was an eccentric person, ठीक है, स्वामी विवेकानंद थे, क्या थे, एन इसेंट्रिक होता है सनकी, ठीक है, जिसको किसी चीज की सनक होती है, किसी को अच्छे की होती है, किसी को बुरे की होती है, लेकिन जो स्वामी विवेकानंद थे उनको अच्छी चीजों की सनक थी। किसको लेकर, पढ़ाई को और कुछ सीखने की सनक थी उनके अंदर, ठीक है। व्यक्ति क्या थे, जब पढ़ाई और सीखने की बात आई तो he was an eccentric person, ठीक है। He studied in various different institutions and also received a bachelor's degree in arts. He studied, उन्होंने, studied means पढ़ाई की, इन वेरियस, इन मीन्स में, वेरियस मीन विभिन्न, डिफरेंट मीन्स भिन्न, इंस्टीट्यूशन क्या होता है? संस्थाएँ, ठीक है। उन्होंने पढ़ाई की विभिन्न भिन्न संस्थाओं से, एंड ऑल्सो, और भी, ऑल्सो मीन्स भी, रिसीव्ड मीन्स प्राप्त किया, क्या प्राप्त किया? Bachelor's degree in arts. Bachelor's क्या होता है? स्नातक, स्नातक की जो अपोस्ट्रोफी एस है इसका मीन्स होता है का के, स्नातक की डिग्री इसमें कला में, कला में उन्होंने स्नातक की डिग्री प्राप्त की। ये देखिए यहाँ से समझिए, he studied in various different institution, उन्होंने पढ़ाई की भिन्न भिन्न संस्थाओं से और, और स्नातक की डिग्री भी प्राप्त की इसमें कला में, ठीक है। He was an avid reader, आगे देखते हैं, ठीक है। He was an, वह थे, क्या थे? एन अविड। अब देखिए एन क्यों लगाया इसके आगे, क्योंकि ये क्या है? वॉवल है। ए ई आई ओ यू पाँच वॉवल होते हैं और इनसे अगर लेटर स्टार्ट होता है तो हम एन लगाते हैं और जो बाकी लेटर बच जाते हैं अगर उनसे लेटर स्टार्ट होता है तो हम ए लगाते हैं, ठीक है। एन अविड मीन्स, अविड होता है उत्सुक, उस उत्सुक क्या थे? पाठक थे, रीडर थे। सिंस मीन्स चाइल्डहुड, बचपन से, सिंस मीन्स से, ठीक है, चाइल्डहुड मीन्स बचपन से वो क्या थे? एक उत्सुक पाठक थे, मतलब उनको पढ़ना बहुत अच्छा लगता था, वो उत्सुक रहते थे पढ़ाई करने के लिए, बुक्स को रीड करने के लिए। एंड और रेनेसेंस, रेनेसेंस क्या होता है? पूर्ण जागरण या फिर नव जागरण, पूर्ण जागरण या फिर होता है नव जागरण। एक नव जागरण क्या थे? व्यक्ति थे वो, मतलब उनके अंदर एक कुछ नया करने का जागरण हमेशा रहता था। रेनेसेंस की तरफ उनका झुकाव जो था वो ज्यादा था। He had studied about religion, देखिए हैड के साथ थर्ड फॉर्म लगी है तो मीन्स क्या है? पास्ट परफेक्ट, चुका था, चुके थे, चुकी थी, या फिर आ था, ई थी, ए थे, इसका सेंस बैठेगा वाक्य के अंत में। वह, ठीक है, पढ़ चुके थे या फिर उन्होंने स्टडी पढ़ाई की थी, ठीक है। ही हैड स्टडीड, पढ़ चुके थे, अबाउट मीन्स बारे में, इसके बारे में, रिलीजन होता है धर्म, फिलोसफी क्या होता है दर्शन, आर्ट्स कला, साइंस विज्ञान, और मेनी अदर टॉपिक, और मेनी मीन्स बहुत दूसरे, बहुत सारे दूसरे जो टॉपिक थे, जितने भी उनके वो होते हैं, जो टॉपिक होते हैं उनको हम हिंदी में क्या बोलेंगे, अम, जितने भी टॉपिक मीन्स अलग-अलग जो पार्ट होते हैं वो सारे उन्होंने पढ़े, ठीक है। कौन-कौन से पढ़ चुके थे, किसके बारे में, धर्म के बारे में, दर्शन के बारे में, कला, विज्ञान और बहुत सारे पार्ट या फिर टॉपिक, ठीक है। Along with being, along means साथ, विद मीन्स होता है साथ, बीइंग मीन्स होना, ठीक है। होने के साथ साथ, क्या होने के साथ साथ, आगे देखते हैं, ठीक है। देखिए रीडर, ठीक है, रीडर होने के साथ साथ, पाठक होने के साथ साथ, along with being a reader, ठीक है, रीडर होने के साथ साथ वह भी इंडल्ज होता है लिप्त, ठीक है, इंडल्ज इन, इसमें वह इंडल्ज भी थे, किसमें लिप्त भी थे, स्पोर्ट्स मीन्स खेल कूद की गतिविधियों में, वह रीडर होने के साथ साथ खेल कूद की गतिविधियों में भी लिप्त थे, ठीक है। एडहरिंग, एडहरिंग क्या होता है, पालन करना, पालन करना टू हिज इंटरेस्ट, मतलब अपनी रुचि का उन्होंने पालन किया, किसमें, इन स्पिरिचुअलिज्म मीन्स आध्यात्मिक, आध्यात्मिक स्पिरिचुअलिज्म, परमात्मा की तरफ, भगवान की तरफ, एंड रिलीजन और धर्म की तरफ। इसको समझेंगे अभी। उन्हें, मतलब रीडर होने के साथ साथ वो खेल कूद की गतिविधियों में भी लिप्त थे। Adhering to his interest in spiritualism and religion, मतलब धर्म और अध्यात्म में रुचि का पालन करते हुए, ही ऑल्सो वह भी, स्टडीड मीन्स पढ़ाई की, ठीक है, उन्होंने पढ़ाई भी की, किसकी, द वेद, वेदास, वेद की, द उपनिषद, ठीक है, इसको हिंदी में भी उपनिषद ही बोलेंगे, वेद और उपनिषद की पढ़ाई की, and other sacred text, other means दूसरे, सेक्रेड होता है पवित्र, टेक्स्ट होता है किताबें, ठीक है, दूसरे उन्होंने पवित्र किताबों की, उपनिषद, वेद की पढ़ाई भी की। साथ साथ में उन्होंने अपनी रुचि का भी पालन किया, अध्यात्म की और धर्म की, और साथ साथ में उन्होंने वेद और उपनिषद भी पढ़े और दूसरी पवित्र किताबें भी उन्होंने पढ़ी, ठीक है। He also received education in Western culture. He, उन्होंने, also means भी, received means प्राप्त किए, प्राप्त की, एजुकेशन शिक्षा प्राप्त की, इसमें वेस्टर्न मीन्स पश्चिम कल्चर में, ठीक है, पश्चिम कल्चर में, and science which further kindle his interest, पहले यहाँ तक समझते हैं, ठीक है। उन्होंने उपनिषद, उन्होंने, ही, he also received education in western culture.
वेस्टर्न संस्कृति, ठीक है, वेस्टर्न संस्कृति में भी उन्होंने शिक्षा प्राप्त की। आगे देखते हैं, और विज्ञान, ठीक है, विज्ञान और पश्चिमी संस्कृति की शिक्षा प्राप्त की। विच फर्दर, विच मीन्स जो, आगे, फर्दर मीन्स आगे, किंडल मीन्स प्रज्वलित, मतलब जगाना, प्रज्वलित मीन्स जगाना, कुछ जगना अंदर से। हिज इंटरेस्ट, उनकी जो रुचि थी वो जगी इन स्पिरिचुअलिज्म, आध्यात्मिक, आध्यात्मिक की तरफ उनकी जो रुचि थी वो जगी आगे, ठीक है। एंड डेवलपिंग, और विकसित हुई, understanding and faith among different religion of the world, ठीक है, spiritualism and developing understanding the faith, मतलब फेथ जो होता है विश्वास, अंडरस्टैंडिंग मीन्स समझते हुए, अमंग मीन्स बीच में, डिफरेंट मीन्स विभिन्न, धर्म ऑफ द वर्ल्ड मीन्स दुनिया के। अब इसको समझेंगे हम, ठीक है। देखिए बहुत बड़ी लाइन है, यहाँ से लेकर यहाँ तक की, इसको इजीली समझते हैं। He also received education in Western culture and science, ठीक है, which further kindle his interest in spiritualism and developing understanding the faith among different religion of the world. उन्होंने शिक्षा प्राप्त की पश्चिम संस्कृति और विज्ञान की, जो आगे जाके प्रज्वलित हुई उनकी रुचि किसमें, अध्यात्म में विकसित हुई, और ये समझते हुए विश्वास, उनको विश्वास हुआ किसमें, विभिन्न धर्म, दुनिया के विभिन्न धर्म के धर्म को समझते हुए, ठीक है, उनमें विश्वास हुआ, दुनिया के जितने भी रिलीजन थे उस सब में उनका विश्वास हुआ, उनको समझा उन्होंने, उनके अंदर विकसित हुई ये चीज, क्योंकि वो उनके अंदर कौन सी रुचि पैदा हुई थी, अध्यात्म की। एंड डेवलपिंग, और विकसित हुई अंडरस्टैंडिंग, उन्होंने समझा इस चीज को और विश्वास को समझा इसके बीच में विभिन्न प्रकार के धर्मों को, ठीक है, दुनिया में जितने भी धर्म थे उनको उनमें विश्वास हुआ, समझा उन्होंने, ठीक है। अगर नहीं भी समझ आया तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं, मैं दोबारा रिपीट कर सकती हूँ। His ability to learn and retain things was praised by one and all further inspired people of the generation. His ability, उनकी जो योग्यता थी, टू लर्न, सीखने की, एंड रिटेन, रिटेन क्या होता है, मतलब किसी चीज को याद रखना, समझने की, बनाए रखने की, ठीक है।
बनाए रखना चीज़ों को, ठीक है। उनकी जो एबिलिटी थी सीखने की और चीज़ों को बनाए रखने की, वॉज प्रेज्ड, उसकी क्या की गई, देखिए वॉज के साथ थर्ड फॉर्म है, उसकी क्या की गई, प्रशंसा की गई। प्रेज्ड होता है प्रशंसा की गई, वॉज प्रेज्ड है ना, by one and all and further inspired people. By one मतलब लोगों के द्वारा, और all the further inspired people, सारे, सारे लोगों के द्वारा, और आगे इंस्पायर्ड होता है प्रेरित करना, ठीक है, आगे प्रेरित भी किया लोगों को, ऑफ ऑल जनरेशन मतलब हर जनरेशन के लोगों को आगे उसने, इनकी सोच ने सारी जनरेशन जो होती है पीढ़ी, ठीक है, जो एक पीढ़ी दर पीढ़ी जनरेशन बोलते हैं ना, उसको क्या किया, प्रभावित किया। दोबारा समझेंगे, his ability to learn and retain things, उनकी जो योग्यता थी सीखने की और बनाए रखने की चीज़ों को, उसकी प्रशंसा की गई, was praised by one and all, ठीक है, एक और सबके द्वारा, मतलब सबके द्वारा उसकी प्रशंसा की गई, और आगे उस चीज़ ने उस सबको, लोगों को प्रेरित किया, ऑफ ऑल जनरेशन, आगे आने वाली जो पीढ़ी थी उन सबको प्रेरित किया इस चीज़ों ने, ठीक है, जो उनकी ये योग्यता थी उस चीज़ ने सबको प्रेरित किया, ठीक है, जनरेशन को भी। He has left behind great value for the young. He has left, उन्होंने छोड़ दिया है, ठीक है, has left means, left means छोड़ना, मतलब छोड़ चुके हैं, क्या है, प्रेजेंट परफेक्ट है, छोड़ चुके हैं या फिर छोड़ दिया है, ठीक है, चुके हैं, पीछे, बिहाइंड मीन्स होता है पीछे, ग्रेट मीन्स महान मूल्य, महान मूल्यों को वो पीछे छोड़ चुके हैं फॉर द यंग, मतलब जो न-, नई पीढ़ी है, ठीक है, यंग लोग हैं, नवयुवक हैं, उनके लिए, टू फॉलो, उनका अनुसरण करने के लिए, अनुसरण और मतलब लीड करने के लिए, लीड क्या होता है, नेतृत्व करने के लिए, नेतृत्व करने के लिए, ठीक है। ही हैज लेफ्ट बिहाइंड, वो पीछे छोड़ चुके हैं great values for the young, ठीक है, नवयुवकों के लिए महान मूल्यों को पीछे छोड़ चुके हैं उनका अनुसरण करने के लिए और नेतृत्व करने के लिए, ठीक है। Even after decades of his demise, ठीक है, इवन मीन्स भी, बाद, आफ्टर मीन्स बाद में, डिकेड्स मीन्स दशक, दशकों के बाद भी, ऑफ हिज डिमाइज, उनकी मृत्यु के बाद, ठीक है, उनकी मृत्यु के, उनकी मृत्यु के दशकों के बाद भी, ही इज स्टिल, वह है अभी भी, स्टिल मीन्स अभी भी, रिमेम्बर्ड, याद किए, याद किए जाते हैं। For his vibrant, vibrant vision, vision होता है दृष्टि, और वाइब्रेंट क्या होता है? जीवंत, ठीक है, जीवंत दृष्टि के लिए वो अभी भी याद किए जाते हैं उनकी मृत्यु के दशकों के बाद भी। क्लियर है? एंड ऑप्टिमिज्म, और ऑप्टिमिज्म क्या होता है? आशावादी, आशावादी for the future of the country, मतलब भविष्य के लिए, ऑफ द कंट्री देश के, कंट्री होता है देश, ऑफ मीन्स के, देश के भविष्य के लिए आशावादी और जीवंत दृष्टि के लिए वो आज भी याद किए जाते हैं उनकी मृत्यु के दशकों के बाद भी। क्लियर है? तो ये था paragraph. आई होप आप, आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। बहुत से ऐसे न्यू वर्ड्स थे जो कि बहुत दिनों से बच्चे बोल रहे थे कि हमें कुछ मुश्किल चाहिए, मुश्किल चाहिए, तो मैं इसलिए लेकर आई। ठीक है, आई होप आपको इजी लगा होगा समझने में, मैं आपको समझा पाई होंगी। तो अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करके ज़रूर बताएं paragraph कैसा लगा, और ऐसे ही अगर आप और चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताएं।